And who am I? That's one secret I'll never tell. The only one. XOXO, Gossip Girl.
तो दोस्तों इस तरह की वीडियो एडिट करने के लिए आपको सबसे पहले अपने डेटा को किसी भी वीपीएन एप्लीकेशन के साथ कनेक्ट करना है। तो कनेक्ट करने के लिए आप जो भी वीपीएन एप्लीकेशन यूज़ करते हैं उसको आप ओपन कर लीजिए। मैंने यहाँ पे टर्बो वीपीएन को यूज़ करता हूँ तो मैंने उसको ओपन कर लिया। ओपन करने के बाद आपको इसको कनेक्ट करना है, तो अपने डेटा को वीपीएन के साथ कनेक्ट कर लीजिए। इस वाले एप्लीकेशन को यूज़ करना बहुत ही सिंपल है। आप जैसे इस टैप वाला बटन पर क्लिक करोगे इस तरह से कनेक्ट हो जाएगा। ओके, और इस एप्लीकेशन का नाम है टर्बो वीपीएन। अब वीपीएन के साथ कनेक्ट करने के बाद आपको जरूरत होगी एक Template की। Template का लिंक आपको मेरे वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा, वहाँ से Template वाले लिंक पर आप क्लिक कर लीजिए। जैसे आप Template वाले लिंक पर क्लिक करोगे एक इस तरह से गूगल का पेज ओपन हो जाएगा। ओके, तो यहाँ से आपको नीचे की तरफ आना है। तो यहाँ से आपको गूगल Template काफ़ी सारे मिलेंगे, इसमें से आप जो भी चाहो उस वाले Template को यूज़ कर सकते हो। लेकिन मैंने जो आपको प्रीव्यू में देखा, अगर आपको वही वीडियो बनानी है तो उसके लिए आपको यहाँ पे Template मिलेगा गूगल Template 6। तो ये जो Template 6 है उसके ऊपर आपको क्लिक करना है। यहाँ पे यूज़ Template इन Capcut लिखा है, उसके ऊपर आपको क्लिक कर लेना है। तो ये वही Template है, इसके ऊपर क्लिक कर लीजिए। क्लिक करने के बाद अगर आपने अपने डेटा को वीपीएन के साथ कनेक्ट करके रखा होगा तो वो इस तरह से अपने Capcut में ओपन हो जाएगा। उसके बाद आपको यहाँ पे ऑप्शन मिलेगा यूज़ Template, तो यूज़ Template वाला ऑप्शन पे क्लिक करना है। फिर फोटोज़ वाले ऑप्शन पे आना है, फिर ऊपर की तरफ फोल्डर पे जाना है और जिस भी फोल्डर में आपकी फ़ोटोज़ है उस फोल्डर में आना है। आने के बाद आपको यहाँ पे टोटल हाँ, 7 या 8 फ़ोटो को सिलेक्ट कर लेना है। ओके, तो आपको जो भी फ़ोटो आप वीडियो में ऐड करना चाहते हैं वैसे ही यहाँ पे सभी फ़ोटो को सिलेक्ट कर लीजिए। सभी फ़ोटो को सिलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे प्रीव्यू वाला बटन पे क्लिक कर लेना है। तो यहाँ पे जैसे आप प्रीव्यू वाले बटन पे क्लिक करोगे तो कुछ इस तरह से आपकी वीडियो बनकर तैयार होगी। अब यहाँ पे आपको कुछ और एडिटिंग करनी होगी। तो सबसे पहले यहाँ पे जो टेक्स्ट लिखा उस वाले टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आपको आना है, जो कि वीडियो के पास में नीचे की तरफ है। तो वहाँ पे आप क्लिक कर लीजिए टेक्स्ट वाले बटन पे। टेक्स्ट वाले ऑप्शन पे आने के बाद यहाँ पर आपको क्लिक करके एडिट पे जाना है। एडिट पे आने के बाद यहाँ पर जो कुछ लिखा है अगर आपको इसको वैसे एज इट इज़ ऐसे रखना है तो आप रख सकते हो, या तो फिर अगर आपको इसको हटा के कुछ और लिखना चाहो तो भी आप यहाँ पे लिख सकते हो। तो इसको हटा दीजिए। उसके बाद जो भी चीज़ आप यहाँ पे लिखना चाहते हैं वो चीज़ यहाँ पर आप टाइप करके लिख दीजिए। चाहे आप किसी का नाम लिखना चाहते हो या कोई भी चीज़ आप जो भी आप लिखना चाहते हैं यहाँ पे लिख दीजिए। लिखने के बाद आपको यहाँ पे राइट वाले बटन पे क्लिक करना है। इसके बाद आपको यहाँ पे फिर से वीडियो वाले ऑप्शन पे आना है, जो वीडियो लिखा वहाँ पे। इसके बाद अगर आपकी कोई भी फ़ोटो क्रॉप हो रही है, अच्छे से नहीं आई, तो उस वाले फ़ोटो को आपको सही करना होगा। तो जैसे यहाँ पे देखिए मेरी जो 10 नंबर की फ़ोटो है वो थोड़ी सी क्रॉप हो रही है, तो उस वाले फ़ोटो पे क्लिक करके एडिट पे जाइए, फिर क्रॉप पे जाइए और इसको इस तरह से एडजस्ट कर लीजिए। तो जो भी फ़ोटो आपकी इस तरह से अगर क्रॉप हो रही है तो सभी को इस तरह से एडजस्ट कर लीजिए। एडजस्ट करने के बाद एक बार प्रीव्यू देख लीजिए। अगर सारी फ़ोटो एकदम सही से आई है तो वीडियो को एक्सपोर्ट करते हैं, एक्सपोर्ट विदाउट वाटरमार्क पे क्लिक कर लीजिए। जैसे इतना कर लोगे ये वीडियो आपकी गैलरी में सेव हो जाएगी। उम्मीद करता हूँ आप सभी को आज की हमारी वीडियो पसंद आएगी। वीडियो अगर पसंद आए तो लाइक करें और चैनल पर नए हैं तो सब्सक्राइब जरूर।